मध्य पर्देश में करोना वायर्स के संक्रमण के सबसे अठिक मरीच इंदोर महानगर से मिल रही है और ऐसे में इंदोर से अपने माई के 36 गड की रायपूर पहुची नगर की एक महीला ने परशासन की नीद उड़ा दी है आपको बता दे कि सोमवार की रात इंदोर से एक महीला की नगर पहुचने की खबर मिलते ही इस महीला के निवास थल के आसपास के महलो एवं पूरे वार्ड में सन्नाटा पसर गया परशास सुबह जब वाडवासियों को इस बात की जानकारी लगी कि महीला इंदोर से चोकी आई है तो नागरिकों में खलबली मच गई वाडवासियों ने इसकी शिकायत अतका स्थान्य जनप्रतिनी दियो एवं प्रशासन से की टी आई केपी राठोर ने खुलासा किया कि इंदो में सेल्स गल का काम करती थी और 16 अप्रैल को इंदोर से राइपूर आई थी इंदोर से आने के बाद वहें होम क्वारंटाइन में थी अब प्रशन यह उटता है कि राज्यों की सिमाई सील एवं आगमन बंध होने के बाद भी वहें इंदोर से किस तरह राइपूर एवं राइपूर से चोंकि पहुँच गई वहें राइपूर में 14 दिन का होम क्वारंटाइन होने की बात करती हैं तो ऐसे में 16 अप्रैल को राइपूर आई है तो राइपूर को पूरी होती है फिर वहाईपूर से किस तरह निकलकर 27 अप्रैल को अंभिका चोंकि या गई बरहाल महिला का गोलमाल जवाब प्रशासन ही नहीं नागरिकों के लिए भी चिंता का विश्य बना हुआ है नगर के वाड नमबर तीन में इन दोर नगर से एक महिला के आने की खबर मिलते ही सिपी भगेल के निर्देश पर प्रशासन पूलिस एवं स्वास्ते विभाग की अलग अलग तीम तत्काल महिला के निवास्थल पर पहुंची महिला ने बताया कि इसने आज सुबह ही चोंकी अस्पताल पहुंचकर जांच की प्रक्रिया को पूरा किया है और सब कुछ सामान उसे किसी तरह की कोई स्वास्थे का समस्याय नहीं है बमो डॉक्टर ऑर जुबे ने बताया कि इन दोर ये महिला उसके पूरे परिवार को होम आइसोलेट किया गया है अधिकारियों को सुचना दे दी गई है स्थान्य प्रशासन पूलिस एवं स्वास्ते विभाग को स्तर्क किया गया है कि वे इसकी पूरी निगरानी रखे 36 गर्ष से स्टेट एड प्रयनेगरवाल की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सुच्राइब करें हैंने वाल किट एंटर्पाइब